नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और आप लोगों को स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को 2 stroke petrol engine के वर्किंग के बारे में समझाने जा रहा हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, पहले हम समझते हैं stroke क्या होता है। जैसे कि मैं इसका पिछले वीडियो में बता चुका हूं, फिर भी और एक बार बता देता हूं। tdc से bdc तक piston का एक ट्रैवल को stroke कहा जाता है, यानी top dead center से bottom dead center तक piston का एक ट्रैवल को stroke कहते हैं। तो अब समझते हैं 2 stroke engine क्या होता है। दोस्तों, जैसे कि 4 stroke engine में piston 4 stroke कंप्लीट करने के साथ ही साथ 4 प्रोसेस कंप्लीट करता है, जो कि है suction stroke, compression stroke, power stroke और exhaust stroke. इसी तरह 2 stroke engine में piston एक stroke में, मतलब एक ट्रैवल में 2 प्रोसेस कंप्लीट करता है, मतलब suction और Compression पहले stroke में होता है और पावर एंड Exhaust दूसरे stroke में होता है। तो दोस्तों, 2 stroke engine एक internal combustion engine होता है, जो कि crankshaft का एक कंप्लीट रिवोल्यूशन यानी piston का 2 ट्रैवल में एक पावर stroke कंप्लीट करता है। तो दोस्तों, अब चलिए इसका पार्ट्स के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद वर्किंग समझेंगे। दोस्तों, 4 stroke engine में जैसे वाल्व रहता है, इनटेक वाल्व और एग्जॉस्ट वाल्व, लेकिन 2 stroke engine में पोर्ट रहता है। ये देखिए, इसमें टोटल 3 पोर्ट होता है। ये है intake port, ये exhaust port होता है और ये transfer port होता है। तो अब चलिए इसका वर्किंग समझते हैं। दोस्तों, जैसे कि मैं आप लोगों को बताया, suction और Compression एक stroke में होता है। देखिए, अब crankcase के अंदर एयर फ्यूल mixture है और piston bottom dead center में है और साथ ही साथ transfer port भी ओपन है। Transfer port ओपन होने के कारणों से अब एयर फ्यूल mixture cylinder के अंदर जाएगा। अब देखिए, piston ऊपर की तरफ मूव कर रहा है और cylinder के अंदर आता हुआ fresh charge compress हो रहा है। और साथ ही साथ देखिए, intake port भी खुला है, मतलब crankcase के अंदर fresh charge suction हो रहा है। यहाँ एक तरफ suction हो रहा है और दूसरी तरफ Compression हो रहा है। तो ये रहा पहला stroke. अब समझते हैं दूसरा stroke में पावर और Exhaust कैसे होता है। दोस्तों, Compression stroke का एंड में जब piston top dead center पर पहुंचता है तो spark plug spark एमिट करता है और compress हुआ एयर फ्यूल mixture में आग लगता है। आग लगने के कारणों से एक pressure wave generate होता है, जो कि piston को top dead center से bottom dead center तक एक जोरदार धक्का लगाता है, जिसे पावर stroke कहा जाता है। पावर stroke होने के बाद piston अभी bottom dead center पर है। अब गौर से देखिए, piston bottom dead center पर है, साथ ही साथ transfer port और exhaust port ओपन है। Compression के दौरान crankcase के अंदर आता हुआ एयर फ्यूल mixture यानी fresh charge अब transfer port की मदद से cylinder के अंदर जा रहा है और जला हुआ गैसेस यानी धुआं को बाहर की तरफ धकेल रहा है। ये रहा 2 stroke engine का दूसरा stroke.
फिर piston ऊपर जा रहा है, cylinder को आता हुआ fresh charge compress हो रहा है, साथ ही साथ crankcase के अंदर Suction हो रहा है, फिर पावर स्ट्रोक हो रहा है और fresh charge जला हुआ गैसेस को एडजस्ट कर रहा है। इसी प्रक्रिया में इस साइकिल चालू रहता है। फोर stroke engine में crankshaft का हर दो रिवोल्यूशन में एक पावर स्ट्रोक मिलता है और 2 stroke engine में crankshaft का हर एक रिवोल्यूशन में एक पावर स्ट्रोक मिलता है। अगर एक फोर stroke engine का crankshaft एक मिनट में 4000 बार घुमा तो 2000 बार पावर स्ट्रोक प्रोड्यूस करेगा। अगर एक 2 stroke engine का crankshaft एक मिनट में 4000 बार घुमा तो 4000 बार पावर स्ट्रोक प्रोड्यूस करेगा। इसलिए फोर stroke engine के मुकाबले 2 stroke engine ज़्यादा पावरफुल होता है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को समझ में आया होगा। वीडियो के बारे में राय आप कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।